नमस्कार, आप सभी दर्शकों का India twenty four into seven live T V में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मधुमिता। मतदाता और मूर्ति अस्सी किसकी? भारतीय राजनीति में महापुरुषों की प्रतिमाओं की एक अपनी अलग पहचान है, ये हम सबको पता है। देश की राजनीतिक पार्टियां इन महापुरुषों पर अपनी अपनी दावेदारी ठोकती रही हैं। समय समय पर उत्तराधिकारी घोषित करने की कोशिश होती रही है। इन्हीं दावेदारों के हिसाब से प्रतिमाओं के जरिए मतदाताओं तक अपनी पहुंच बनाने की होती है। जिस समुदाय से जुड़े महापुरुष होते हैं उन्हें खुश करने के लिए प्रतिमाओं का सहारा लेना आज की राजनीति हो चुकी है। यही कारण है कि देश की राजनीति में प्रतिमाओं के इर्द गिर्द घूमती और सिमटती दिखती है। उत्तर प्रदेश की सियासत में जब हम अस्सी लोकसभा सीटों की बात कर रहे हैं तो फिर एक बार फिर से मूर्तियों की राजनीति देखने को मिली है। एक वक्त था जब प्रदेश में बसपा प्रमुख मायावती खुद अपनी प्रतिमा लगवाने के बाद काफी सुर्खियों में थी। आपको याद होगा कि खुद अखिलेश यादव भी सपा सरकार के दौरान मूर्तियां स्थापित कर चुके हैं। अब बीजेपी भी उसी पैटर्न पर, उसी राह पर आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने क्या ऐलान किया है वो आपको बताते हैं। UP में तीस से ज्यादा, यानी कि तीस से ज्यादा महापुरुषों की प्रतिमाएं लगवाई जाएंगी, ये उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने ऐलान किया है। इन मूर्तियों के जरिए, इन महापुरुषों के जरिए, इन महापुरुषों की प्रतिमाओं के जरिए सियासत शुरू हो चुकी है। उत्तर प्रदेश की अस्सी लोकसभा सीटों पर सियासत शुरू हो चुकी है। ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली का जो सियासी रास्ता है वो उत्तर प्रदेश से ही होकर गुजरता है, अक्सर आप लोगों ने सुना होगा। तो अब जो सियासत है इन अस्सी सीटों के लिए मूर्तियों के सहारे शुरू हो चुकी है। गोरखपुर हवाई अड्डे पर योगी गोरक्षनाथ की प्रतिमा होगी। मैनपुरी की अगर बात करें तो मैनपुरी में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ पृथ्वीराज चौहान और भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मूर्ति भी स्थापित की जाएगी। UP राजभवन में भी भगवान सूर्य की प्रतिमा और वहीं जनपद बाराबंकी में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। मेरठ की भी बात कर लेते हैं। मेरठ के बुढ़ाना में मंगल पांडे की प्रतिमा, कानपुर में वीरांगना रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा, फतेहपुर में शहीद शिवनारायण सिंह की मूर्ति, चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा मुरादाबाद में स्थापित की जाएगी।
आपको बता दें, पूर्व हो या पश्चिम, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने महापुरुषों को दो हज़ार चौबीस की महाभारत से पहले एंट्री करा दी है। चौबीस की लड़ाई जैसे जैसे नजदीक आ रही है, UP की अस्सी सीटों की लड़ाई और ज्यादा तेज होती नजर आ रही है। सत्ता के लिए UP की अस्सी सीटों की आजमाइश बीजेपी का प्लान प्रतिमाओं के इर्द गिर्द घूमने लगा है। अब मूर्तियों को लेकर विपक्ष भी निशाना साधने लगा है, लेकिन ये राजनीतिक दल चाहे कुछ भी कहें, इन मूर्तियों की पॉलिटिक्स के पीछे बड़े सियासी मायने माने जा रहे हैं। कहते हैं कि हर क्षेत्र में महापुरुषों की मूर्तियां लगाकर योगी सरकार एक तरह से मतदाताओं को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रही है और इसी की एक कड़ी पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा भी है। वैसे भी देश भर में महापुरुषों की मूर्ति लगती रहती है, ये कोई नया नहीं है। सूबे के अलग अलग हिस्सों में तीस महापुरुषों की मूर्तियां लगाने का योगी के इस फैसले ने विपक्षियों की चिंताएं बढ़ा दी हैं। वैसे आपको बता दें कि पश्चिमी UP जाट किसान और मुसलमानों का गढ़ माना जाता है। ये भी एक फैक्टर है जो सियासी पार्टी जाट लाइन को साथ लेती है, वो UP में अस्सी सीटों पर जबरदस्त असर डालती है। सियासी पंडित भाजपा के इस फैसले को, यानी कि उत्तर प्रदेश में तीस महापुरुषों की मूर्तियां लगाने को भी सियासत से जोड़कर देख रहे हैं। कहा जा रहा है कि आर एल डी के वोट बैंक पर भी बीजेपी के जरिए असर डाल सकती है, क्योंकि चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा का असर वोट बैंक पर पड़ सकता है। क्यों, ये भी समझना जरूरी है, क्योंकि पश्चिमी UP का जो समीकरण है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग नजर आता है। वैसे ही UP का समीकरण, और इसलिए भी कहा जाता है पश्चिमी UP के लिए जिसके जाट उसकी ठाट। ये आपने सुना होगा, पश्चिमी UP में ये कहावत बिल्कुल सही बैठती है, बिल्कुल सटीक बैठती है। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं ये समझिए। दरअसल चुनाव में वोटों का गणित यही बताता है, यही दर्शाता है और आंकड़े इसके गवाही देते हैं। एक एक पॉइंट से आपको बताते हैं इस पूरे मामले को लेकर। पश्चिमी UP में कुल मिलाकर चौदह जिले आते हैं। इनमें मेरठ, बुलंदशहर, गाजियाबाद, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, बरेली, साथ ही तमाम जिले रामपुर, आगरा, ऐसे तमाम जिले ले लीजिए, अलीगढ़, मथुरा भी इसमें शामिल हैं। कुल मिलाकर चौदह जिले हैं। इनमें लोकसभा सीटों की अगर बात करें तो इनमें उन्नीस लोकसभा सीटें हैं। अब अगर अस्सी सीटों में उन्नीस सीटें हैं तो अगर समझ सकते हैं कि बड़ा असर है, यानी कि उन्नीस लोकसभा सीटें हैं। पश्चिमी UP का चुनाव आ रहा है, उसमें भी ये सीटें बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब इनमें क्या खास है वो भी आपको बताते हैं। दो हज़ार उन्नीस की बात करें तो दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी बारह सीटें जीती थी। कुल मिलाकर उन्नीस सीटों में बारह सीटों पर बीजेपी ने अपना कब्जा जमाया था और एक तरीके से ये भाजपा की बड़ी जीत थी। एस पी बी एस पी गठबंधन की अगर बात की जाए तो महज सात सीटों पर जो गठबंधन था वो सिमट कर रह गया था। और इन सात में से भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि कांग्रेस जिसका खाता ही नहीं खुला था, और अगर बी एस पी की बात करें चार, समाजवादी पार्टी ने तीन, लेकिन कांग्रेस का एक भी खाता नहीं खुला था। ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग या यूं कह लें कि ये बहुत ज्यादा हैरान करने वाली बात थी। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में कांग्रेस का खाता नहीं खुला था, ये सबने देखा। इस क्षेत्र में कांग्रेस को ना तो मुस्लिमों ने वोट किया था और ना ही जाटों ने उनको वोट दिया था। अब जरा वेस्ट UP में भी जातीय गणित भी समझ लीजिए, जातीय गणित क्या कहता है और क्यों ये जो खेला देखने को मिला, यानी कि साल दो हज़ार उन्नीस में जो चुनाव हुए वो ऐसा वहां पर जो खेला हुआ कि कांग्रेस का खाता भी नहीं खुला और बारह सीटों पर बीजेपी ने जीत हासिल की और सपा और बसपा ने वहां पर सात सीटों पर सिमट कर रह गई। तो ऐसा क्यों खेला हुआ उस पर भी नजर डालते हैं। अब जो जातीय गणित को समझते हैं, ये समझ लेंगे तभी आप इस पूरे गणित को समझ पाएंगे। जाट की सबसे पहले बात करते हैं तो यहाँ पर सोलह से सत्रह फीसदी मुस्लिम सबसे ज्यादा, यहाँ पर अगर बात करें तो छत्तीस से अड़तीस फीसदी हैं। उसके बाद आते हैं दलित बाईस से पच्चीस फीसदी, और ब्राह्मण वोटों की बात करें तो यहाँ पर दस से बारह फीसदी ब्राह्मण वोट जो महत्वपूर्ण हो जाता है, जो भाजपा का कोर वोट बैंक समझा जाता है। आंकड़ों के अनुसार दो हज़ार उन्नीस में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में निर्णायक माने जाने वाले जाटों का इक्यानवे फीसदी वोट, यानी कि जो हम आपको बता रहे हैं जाट सोलह से सत्रह फीसदी बता रहे हैं। पश्चिमी UP में तो इनका इक्यानवे फीसदी वोट भाजपा को मिला था। कांग्रेस की हालत क्यों खराब हुई? क्योंकि महज दो फीसदी वोट जो कांग्रेस को मिले थे बसपा सपा आर एल डी, क्योंकि तीनों साथ में चुनाव लड़े थे, इस गठबंधन को सात फीसदी जाटों ने वोट किया था पश्चिमी UP में। और सीटों के लिहाज से नतीजा भी क्रमशः जैसे हमने आपको बताया इसी रूप में नजर आया था। और इसकी बदौलत भाजपा ने क्षेत्र में उन्नीस में से बारह सीटों पर यानी कि प्रचंड जीत एक तरीके से दर्ज की थी वेस्ट UP में।
उत्तर प्रदेश में एक तरह से प्रतिमाओं के जरिए सबके दिलों में उतरने का भी प्लान है। मैनपुरी भी इसी प्लान का एक हिस्सा है। सियासी तौर पर मैनपुरी का मतलब मुलायम सिंह यादव, मैनपुरी का मतलब सपा का गढ़, मैनपुरी का मतलब बीजेपी के लिए पॉलिटिकली चुनौती का गढ़। सपा के इस गढ़ में भी प्रतिमा के जरिए बीजेपी ने दांव खेला है। मैनपुरी में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ पृथ्वीराज चौहान और भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मूर्ति लगाई जाएगी। मूर्ति की पॉलिटिक्स के साथ ही मैनपुरी लोकसभा सीट के लिए सियासी संग्राम शुरू हो चुका है, जिसमें मुकाबला सपा पार्टी और भाजपा के बीच है। मैनपुरी वो जगह है जहां पिछले पांच चुनाव में लगातार लगातार समाजवादी पार्टी काबिज रही है, अपना झंडा बरकरार रखा है और यहां भाजपा को हार का मुंह बार बार देखना पड़ा। मैनपुरी के लिए कहा भी जाता है कि दिल्ली की गद्दी भले ही केसरिया खेमे जीतती रही है, लेकिन सपाई खेले के रूप में मशहूर मैनपुरी के तिलिस्म कोई भी भाजपाई रणनीति अब तक तो कम से कम नहीं भेज पाई है। लेकिन इस बार बात अलग है। बात इसलिए अलग है क्योंकि इस बार मुलायम सिंह के बिना अखिलेश यादव को इस किले को बरकरार रखने के लिए चुनौती है। फिलहाल बीजेपी की इन महापुरुषों पर राजनीतिक दावेदारी है और ये जो खींचातानी है राजनीतिक आदर्श की है, जिसका चुनाव में फायदा देगा, कितना देगा ये चुनाव बताएगा। भारतीय राजनीतिक में जो आदर्श चेहरे हैं, जिनके नाम पर अब सियासत की जा रही है, इस सियासत के किसको कितना फायदा कितना नुकसान दिलाएगा ये दो हज़ार चौबीस का चुनाव तय करेगा। फिलहाल हम चलते हैं, फिर मिलेंगे बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए।